Hello students, welcome to Divya Rudraksh online classes. आज 14 अक्टूबर 2022 को RPSC first grade English school lecturer का एग्ज़ाम हुआ था और मैं Jaipur से बाहर गया हुआ था, तो अभी मैं दो बजे रात को यहाँ पहुँचा हूँ और मैंने जब यूट्यूब पे आके देखा तो किसी ने भी अभी तक Answer key अपलोड नहीं की है। कुछ एक दो यूट्यूबर हैं जिन्होंने वैसे ही मोबाइल से 10-15 क्वेश्चन, किसी ने 20 क्वेश्चन ऐसे डाल रखे हैं, एक दो एक दो लोगों ने। तो पेपर का जो लेवल मैंने देखा, अभी काफ़ी स्टूडेंट ने पेपर मुझे व्हाट्सअप पे भेज रखा था, तो वो उसमें से मैंने एक पेपर निकाला जो थोड़ा साफ़ सुथरा था दिखने में, क्योंकि टाइप करवाने का टाइम था नहीं, तो जैसा पेपर स्टूडेंट ने भेजा मेरे को उसी को मैंने अभी बोर्ड पे लिया है। तो उसके जो Answer key है इसको मैं आपको जारी करने जा रहा हूँ। हो सकता है सुबह तक और भी लोग Answer key जारी कर दें, लेकिन ये आश्चर्य की बात है कि अभी एग्ज़ाम को हुए करीब आठ दस घंटे हो गए, लेकिन अभी तक किसी ने भी Answer key जारी नहीं की है। चलो हम ज़्यादा बात नहीं करते हुए क्वेश्चंस पे आते हैं। और पेपर का लेवल देख के लग रहा है कि ट्वेंटी परसेंट पेपर ही केवल एक ठीक ठाक लेवल का था, बाकी जो एट्टी परसेंट जो पेपर है वो बिल्कुल बहुत ही ईजी है। ऐसा लगता है टीचर्स ने कोई मेहनत भी नहीं की पेपर बनाने में, नॉर्मल पेपर दिया है स्टूडेंट्स को। ठीक है, चलो आगे हम बाद में बात करेंगे, पहले हम आते हैं पेपर पे। अब देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे अगर हम आते हैं तो पहला क्वेश्चन जो भी अगर आपके पास जो भी अलग अलग सीरीज है उसमें अलग अलग क्वेश्चन नंबर हो सकते हैं, तो आप क्वेश्चन को देखो। पहला क्वेश्चन आपका आर्टिकल का था और आर्टिकल के क्वेश्चन में अगर हम बात करते हैं, इसमें बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा है इन्होंने कि ही सेड ही वाज. ठीक है, तो मैं अभी ज़्यादा मुझे एक्सप्लेन करने का टाइम नहीं, क्योंकि इस समय साढ़े तीन करीब बज रहे हैं रात को। बाद में एक एक्सप्लेनेशन का वीडियो मैं और बना दूंगा जिसमें हर क्वेश्चन को मैं बता दूंगा कि इसका इसका आंसर कैसा आया था। फिलहाल आप आंसर पे ध्यान रखो, थोड़ा सा स्पीड में तेज़ रखूँगा। देखो इसमें ही वाज एम्प्लॉय है, तो यहाँ पे थर्ड आप थर्ड ऑप्शन जो है आपका वो करेक्ट होगा, एन और जीरो आर्टिकल। ठीक है, आपको प्रिंट साफ दिख रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जीरो आर्टिकल, यहाँ पे द पवन गैस कंपनी, तो कोई आर्टिकल नहीं आएगा। सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है प्लीज़ पास मी, और <clears throat> एनी इसमें आएगा नहीं क्योंकि पॉजिटिव सेंटेंस है, तो सम इसका आंसर होगा। ये जो इसमें आंसर लगे हुए हैं ये किसी स्टूडेंट के लगे हुए हैं, तो इन पे मत जाना, आप जो मैं बता रहा हूँ उसको देखना।
इसके बाद में question number third, I will not sanction you any, तो यहाँ पे नेगेटिव सेंस है, तो इसमें जो <clears throat> आपका आर्टिकल सॉरी डिटर्मिनर जो आएगा वो आएगा एनी, ठीक है। इसके बाद में देखो यहाँ पे दे हेड दिया हुआ है, तो इसका मतलब है जो उसके पास था, ठीक है, या जो <clears throat> डिस्ट्रॉय कर चुका था, तो द लिटिल यहाँ पे इसका आंसर आएगा। बहुत इजी, मतलब इतने इजी क्वेश्चंस हैं जो आप देखते ही इनको आप आंसर लगा सकते हो, ठीक है। इसमें मुझे लगता नहीं किसी स्टूडेंट ने गलत हुआ होगा। और words beginning with a silent H require, ठीक है, तो जो ऑनेस्ट, होटल, ऑनरेबल ये होता है, तो इसमें एन का आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल सिंपल है। और इसके बाद में अगर हम आगे बढ़ें तो देखो fill in the blanks with the correct tense. अब देखो टेंस वाले जो क्वेश्चन है, ही यूज टू का यहाँ पे यूज़ है, तो यूज टू का जब यूज़ होता है तो इसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और आगे वाला जो टेंस है वो हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट आता है। क्लियर। तो यहाँ पे इसके हिसाब से बट ही ही हुआ, ही यहाँ पे है तो कैम नहीं आएगा, कम कम्स नहीं, कम नहीं आएगा, कम्स आएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा इसमें ही रेयरली कम्स, ठीक है, नाउ नाउ <clears throat> ओके। अब इसके बाद में अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, तो he for five weeks when they had to summon the doctor, ये आपका सीक्वेंस ऑफ टेंस से क्वेश्चन लिया गया है। ये टॉपिक है आपके सिलेबस में सीक्वेंस ऑफ टेंस, वहाँ से इस टॉपिक को लिया है, इस क्वेश्चन को लिया है। तो देखो इसमें थोड़ा सा घुमाया है इसके अंदर, तो यहाँ पे हैज़ बीन फास्टिंग और हैड बीन फास्टिंग ये है, क्योंकि यहाँ पे फॉर का यूज़ है और फास्ट के साथ में आईएनजी आता है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हैड दिया हुआ है, हैड टू का यूज़ है, मतलब पास्ट टेंस का यूज़ है, हैड पास्ट परफेक्ट नहीं है, हैड टू का यूज़ है, मतलब उसे व्रत करते हुए पाँच सप्ताह हो गए थे, पाँच सप्ताह से वो व्रत कर रहा था जब उन्होंने डॉक्टर को बुलाया, ठीक है, जब उन्होंने डॉक्टर को बुलाया, ठीक है, सम्मन का मतलब बुलाना। तो यहाँ पे आंसर जो आएगा आपका वो आएगा हैड बीन फास्टिंग, यानी सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। क्लियर। तो ये आपको कलर दिख रहा होगा, मैं आपको दूसरा कलर ले लेता हूँ इसमें, ठीक है, ये कलर ले लेते हैं। अब इसके बाद में हाउ लॉन्ग, अब देखो हाउ लॉन्ग है तो इसमें थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज किया गया है नो को नाव लगा के, मतलब यहाँ पे नाव का यूज़ है और नाव का जो यूज़ है, जो एडवर्ब है नाव, वो प्रेजेंट कंटिन्यूस की एडवर्ब है, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे ये नहीं आएगा। आर यू काफ़ी स्टूडेंट ने जैसा आर यू किया होगा जहाँ तक मुझे लगता है, लेकिन इसका जो राइट करेक्ट जो मुझे लगता है यहाँ पे आंसर होगा हैव यू बीन. क्लियर, बहुत सिंपल है। इसके बाद में द लास्ट ट्रेन, ठीक है, द लास्ट ट्रेन और the station at five thirty A M, तो इस प्रकार के जो भी सेंटेंस होते हैं वो फ्यूचर का सेंस देते हैं, लेकिन जब उनका यूज़ करते हैं तो उसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट आता है। तो हंड्रेड परसेंट इसका आंसर होगा लीव्स। क्लियर, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद में देखो मैं ज़्यादा इसको बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा, इसका एक अलग वीडियो बन जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन की अगर हम बात करते हैं तो if you a little longer you might have caught the last bus, ये जो है आपका थर्ड कंडीशनल है। और थर्ड कंडीशनल में आपको पता ही है कि यहाँ पे हैड प्लस थर्ड फॉर्म आएगी और इसके बाद में could have, should have, might have, ठीक है, ये इस और <clears throat> इसके बाद में थर्ड फॉर्म, तो माइट हैव लगा हुआ है, कॉट थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा वो होगा हैड वेटेड। क्लियर। तो ये बहुत, यही बहुत इतना ईजी दिया था, थर्ड कंडीशनल का यूज़ है, देखते ही आप कर सकते हो। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो पैसेज है, हाँ सॉरी पैसेज नहीं है, अभी अभी नरेशन का क्वेश्चन है। अब देखो नथिंग सक्सीड लाइक सक्सेस, अब यहाँ पे सॉरी नरेशन का भी नहीं है यहाँ पे, ये एज डायरेक्टेड, ओके। इसको आपको इंट्रोगेटिव बनाना है। इंट्रोगेटिव मुझे थोड़ा धुंधला दिख रहा है स्क्रीन पे, आपको साफ दिख रहा होगा, तो इसको थोड़ा इंट्रोगेटिव बनाना है। और इंट्रोगेटिव जब बनाते हो तो देखो यहाँ पे एक तो इज नथिंग, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, और डू ये भी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे नथिंग जो है वो क्या है, सिंगुलर है, और जो नथिंग, एवरीथिंग, ठीक है, समथिंग, ये सब क्या होते हैं, सिंगुलर होते हैं। इसी प्रकार से everyone, someone, no one, anyone, ये भी सारे क्या होते हैं, सिंगुलर होते हैं। एवरीबडी, समबडी, नोबडी, ये सब सिंगुलर सेंस के होते हैं। तो यहाँ पे नथिंग है जो सिंगुलर है, तो सिंगुलर के हिसाब से यहाँ पे क्या आएगा, डज, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो डज आएगा। अब देखो डज वाले दो ऑप्शन दिए हुए हैं, लेकिन आपको पता होगा कि डज लगने के बाद में मेन वर्ब में एस या एस का यूज़ नहीं होता, तो यहाँ पे एस का यूज़ है तो ये आपका गलत हो गया। तो आपका थर्ड जो ऑप्शन है does anything succeed like success, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर। इसके बाद में देखो द स्ट्रेंजर, ये आपका नरेशन का क्वेश्चन आ गया। और the stranger said to a passer by can you tell me, मुझे थोड़ा साफ नहीं दिख रहा है इसमें, और इसमें आपका हाँ passer by can you tell me how far is the station from here, तो इसका जो आपका आंसर होगा वो होगा सेकंड नंबर का, ठीक है। यहाँ पे सेड है क्योंकि पूछ रहा है तो आस्क आ गया। इसमें तो कोई मतलब बहुत ईजी इन्होंने क्वेश्चन दिया है, जैसे स्टूडेंट को पता होता है कि अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ पे आस्क्ड या फिर इंक्वायर्ड ऑफ इसका यूज़ होता है। तो जब इंक्वायर्ड ऑफ का यूज़ नहीं है, आस्क का यूज़ है, कोई दिक्कत नहीं है, टोल्ड इसमें आएगा नहीं। और क्वेश्चन यहाँ पे है, ये सही है, लेकिन आगे जाके इन्होंने यहाँ पे कैन कर दिया, तो यहाँ पे पास्ट है तो यहाँ पे कुड आएगा। तो यहाँ आपका सेकंड जो ऑप्शन है the stranger asked a passer by if you could tell him how far the station, ठीक है, ये आपका आंसर करेक्ट होगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अगर हम बात करते हैं, one can not gather grow grapes from thistle, ठीक है, तो देखो यहाँ पे डेफिनेट है ग्रेप्स है, तो ग्रेप्स यहाँ पे चेंज होगा, ठीक है, सब्जेक्ट बनेगा, तो सब्जेक्ट के हिसाब से ग्रेप्स के दो ही ऑप्शन आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, ठीक है, दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। तो इसमें यहाँ पे कैन नॉट है, स्टूडेंट ने यहाँ पे गलत किया हुआ जिसने भी पेपर भेजा है, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ठीक है, क्योंकि पैसिव के अंदर जो टेंस है वो चेंज नहीं होता, नरेशन में चेंज होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, grapes can not be gathered, ठीक, फ्रॉम थिसल। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है। ये जो थर्टीन क्वेश्चन है बहुत सिम, पहला जो पेज आपके अगर आप एग्जाम में आया था तो इसमें थर्टीन में से आपके पूरे में से पूरे नंबर यानी ट्वेंटी सिक्स नंबर आपके आने चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे जब हम बढ़ते हैं तो इसमें फोर्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है, फोर्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है, I never asked you to do it, ठीक है। तो यहाँ पे देखो have I asked you do it, तो यहाँ पे I never asked. अब आपको ध्यान होगा कि आस्क्ड लिखा हुआ है तो इसका मतलब है पास्ट इंडेफिनिट है। तो पास्ट इंडेफिनिट के हिसाब से यहाँ पे केवल एक ही ऑप्शन है और वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इंट्रोगेटिव बनाना था, नेवर का एवर हो जाएगा, did I ever ask you to do it, clear. इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, समझ में आ रहा होगा, इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। Question number fifteen, Rishabh was punished for his disobedience, disobedience. अब देखो तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग जो है ये ऋषभ वाज पनिश्ड because, अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है तो यहाँ पे एंड जो है वो कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, because अब यहाँ पे यही केवल एक सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, सब ऑर्डिनेट, तो सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन ही कॉम्प्लेक्स में होता है। तो इसके हिसाब से बिल्कुल देखते ही आप इसको क्या करोगे, थर्ड ऑप्शन को आप यहाँ करेक्ट कर दोगे, ठीक है। तो इतना इजी पेपर है, आपको अभी तक लग रहा होगा कि हमें देखते ही यहाँ पे कोई सोचने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि उन्होंने ऑप्शन भी ऐसे दिए हैं, कंफ्यूज करने वाले ऑप्शन नहीं दिए। यहाँ पता होना चाहिए कि सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन सा है, तो बिकॉज को देख के मालूम चल रहा है कि ये पे सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन है, क्लियर। अब इसके बाद में यहाँ पे थोड़ा साफ नहीं दिख रहा, हाँ हाँ, अब देखो यहाँ पे मॉडल ऑक्सिलरी के क्वेश्चंस हैं, बहुत इजी हैं। देयर वॉज ए टाइम, ठीक है, जब मैं अभी ये इस प्रकार के क्वेश्चन, जब मैं जवान था तो बहुत तेज़ दौड़ सकता था, जब मैं बच्चा था तो ऐसा करता था, इस प्रकार ऐसा कर सकता था। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं इसमें डेफिनेट है कि पास्ट एबिलिटी के लिए क्या आता है, कुड। पास्ट एबिलिटी पूछी है आपको, कुड, क्लियर। अब इसके बाद में देखो carry out my instruction immediately, command है और कमांड के लिए आपको पता है कि मस्ट आता है, ठीक है, कमांड के लिए क्या आता है, मस्ट। तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है चैलेंज वाला क्वेश्चन है, डेयर आएगा, बहुत सिंपल है, will, can, would वगैरह सारे गलत, देखते मालूम चल रहा है। और द टाइगर, अब देखो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है तो डेफिनेट है यहाँ पे क्या आएगा, कैन, ठीक है, पॉसिबिलिटी शो हो रही है। और ये दिया हुआ नहीं कि वो पास्ट की पॉसिबिलिटी है या कौन सी पॉसिबिलिटी, रिमोट पॉसिबिलिटी है, सिंपल पॉसिबिलिटी है, तो कैन का यूज़ होता है, कोई दिक्कत नहीं है समझने में। अब हम आगे चलते हैं और अगर हम आगे बात करते हैं तो देखो he talk about nothing but films, यही है इसमें बट फिल्म्स। और <coughs> आप देखो इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स हैबिट के बारे में पूछा तो डेफिनेट है हंड्रेड परसेंट यहाँ पे क्या आएगा, विल, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, विल, क्लियर। अब आगे देखो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो अगर हम बात करते हैं और वो है प्रीपोजिशन का। तो प्रीपोजिशन की अगर हम बात करेंगे, आपको क्लियर दिख रहा होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। The British conquered India because the Indian princess quarrelled, हाँ क्वारल्ड है, आगे देमसेल्फ लगा हुआ है तो हंड्रेड परसेंट क्या आएगा, अमंग, ठीक। The doctor advise him to abstain from, abstain के साथ फ्रॉम ही आता है, ठीक। काफ़ी स्टूडेंट कन्फ्यूज होंगे, ऑफ भी आता है, लेकिन यहाँ पे क्या आएगा, स्मोकिंग दिया हुआ है समथिंग, ठीक है, यहाँ पे स्मोकिंग मतलब समथिंग, और किससे मना किया है, स्मोकिंग से, तो यहाँ पे फ्रॉम, क्लियर है। तो इसके बाद में डिजायरस के बाद में हंड्रेड परसेंट ऑफ आता है, इसमें कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, ठीक। तो डिजायरस ऑफ। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the environment in this school is conducive, conducive के बाद टू आता है, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें भी, मतलब फिक्स प्रीपोजिशन दिए हैं, वर्ड के साथ में कौन सा प्रीपोजिशन लगता है ये फिक्स दिया है, कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है, जिसको पता है वो लगा सकते हैं। द वुंडेड से फेल, अब देखो फेल के बाद में सबको पता है कि फिक्स आता है, इनटू आता है, तो यहाँ पे इनटू का यूज़ बहुत सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, the war has completely destroyed the countryside, replace the underlined word with a phrasal verb. अब देखो फ्रेजल वर्ब से करना है तो इसमें आ, क्या दिया हुआ है, फ्रेजेस आउट, ठीक है, रूल्ड आउट, ये दोनों तो गलत हैं, ये भी गलत है। अब दो आप आंसर हमारे पास हैं, वाइप्ड आउट और पुल डाउन, और दोनों ही हमें करेक्ट लग रहे हैं, ठीक है, क्योंकि लेकिन क्या होता है कि आ, बड़ी मात्रा में कोई चीज़ को साफ हो जाए, नष्ट हो जाए, जैसे मान लो कोई बीमारी है, उस बीमारी ने पूरा आ, शहर का शहर नष्ट कर दिया, ठीक है, तो उस कंडीशन में फिर क्या आता है, वाइप्ड आउट आता है, क्योंकि मतलब साफ कर दिया पूरा जंगल या जंगल साफ कर दिए, क्योंकि वाइप का मतलब होता है कोई चीज़ को पहुंचना भी होता है, कोई चीज़ को बिल्कुल मिटा देना भी होता है, मतलब पूरी जनसंख्या को मान लो ख़त्म कर दिया, ठीक, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या आएगा, वाइप्ड आउट आएगा। पुल डाउन भी सही है, लेकिन पुल डाउन क्या होता है, कोई बिल्डिंग वगैरह को गिराने के लिए आ, उसके लिए आता है, ठीक। तो ये आपका आंसर भी करेक्ट है, वाइप्ड आउट, क्योंकि आगे देखो यहाँ पे कंट्री साइड मतलब विलेज, विलेज के बारे में बताया हुआ है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे वाइप्ड आउट। और गिफ्ट ऑफ द गैप, और गिफ्ट ऑफ द गैप ये तो बहुत सिंपल है, अ टैलेंट फॉर टॉकिंग, ठीक। ये तो एक लर्न करने वाला टॉपिक है, जिनको आपको याद आ गया एग्जाम में तो आप कर सकते हो, वरना आपको छोड़ के आना पड़ेगा, क्योंकि गलत लगाओगे तो आपके नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। अब इधर पूरे हो गए ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन हो गए। अब देखो आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की, और ट्वेंटी एट में क्या है, she was deceived, और deceived by sweet words which idiom. तो यहाँ पे ये जो इन्होंने पूछा है, ये यहाँ पे क्वेश्चन गलत पूछ लिया, ये यहाँ पे ईडियम नहीं, ये फ्रेजल वर्ब है, ठीक है। और फ्रेजल वर्ब है यहाँ पे टेकन इन आएगा, ठीक है, धोखा देना, तो टेक इन, और यहाँ पे वाज लगा हुआ है तो टेकन इन आएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है धोखा देने को, ठीक है। तो ये फ्रेजल वर्ब है, ईडियम नहीं है। और when the lady enter the house, when the lady enter the house she find everything was at sixes at sevens, तो या तो ये फिक्स है इन डिसऑर्डर और कन्फ्यूजन, ठीक है। तो ये आप कर सकते थे, ये सिर्फ याद करने वाला टॉपिक है, इनमें कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, जिसको याद रहेगा एग्जाम में वो कर सकता है। और he come broke down on hearing about his daughter, तो ब्रोक डाउन आएगा तो कोई दिक्कत ही नहीं, वो टेंशन में आ गई और तो ब्रोक डाउन, क्लियर। अब पैसेज है, पैसेज को मैंने सिर्फ एक बार सरसरी निगाह से पढ़ लिया और इसको इतना कोई <clears throat> विशेष नहीं है। हाँ ये ज़रूर है कि थोड़ा सा लैंग्वेज को समझने में दो एक दो बार जब मैंने तो पढ़ा है इसको, एक बार तो नहीं दो बार पढ़ा, तब जाके इसका सेंस जो है वो समझ में आया, ठीक है। तो इसके मैं केवल आपको आंसर बताता हूँ, बाकी फिर एक्सप्लेनेशन में ले लेंगे बाद में। अब देखो दस एंटोनियो स्क्वेंडर, ये तो ये भी वापस वही याद करने के टॉपिक, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा इसमें। और इसके बाद में सिनोनिम ऑफ स्क्वर्टिंग, अब इसके अंदर क्या है कि थोड़ा कन्फ्यूजन वो है, ये ओजिंग है तो बिल्कुल ही गलत है, और स्प्लिंग यहाँ पे सही लग रहा है और ड्रिबलिंग यहाँ पे सही लग रहा है।
और पुशिंग ये बिल्कुल ही गलत है। तो अब स्प्रिंकलिंग और थोड़ा सा इसमें ये अलग हो गया। तो अगर हम बात करते हैं इसमें तो ये यहाँ पे होना चाहिए, आ, देखो दोनों करेक्ट है आंसर तो, लेकिन ज़्यादा करेक्ट अगर देखा जाए तो ड्रिबलिंग है, ठीक है। तो इस पैसेज के अकॉर्डिंग, पैसेज के सेंस के हिसाब से, बाकी आंसर वो भी सही है, लेकिन पैसेज के अकॉर्डिंग जो पैसेज कहना चाह रहा है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आंसर ड्रिबलिंग होना चाहिए। क्लियर। और इसके बाद में what is the first difficulty one faces in library, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया है, बाकी फिर भी मैं अपना आंसर बताता हूँ, बाकी आप चेक कर लेना, क्योंकि मुझे इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, क्योंकि ये लगभग लगभग दो दो तीन आंसर इसमें सही लग रहे हैं, लेकिन suitable place to sit not found, ये आंसर है थोड़ा सा one is unable to find one's way, थोड़ा करेक्ट लग रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया थर्टी थ्री क्वेश्चन। और थर्टी फोर पे आ जाओ, how can one enjoy freedom, हाँ तो ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें, तो by judicious selection of a topic, ये कोई दिक्कत नहीं है। और ये पैसेज पढ़ोगे तो आपको मालूम चल जाएगा, according to the writer the outside world is, ठीक है, ये मल्टीडाइनस चाओस, ये आपका आंसर होना चाहिए यहाँ पे। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं माई लास्ट डचेस के, वो किस प्रकार से उसने उसको आ, कौन सी लाइन उसके बारे में बताती है, उसके आर्ट के बारे में कि वो इतना जानता था, तो वो आएगा थर्ड आंसर जो बिल्कुल साफ ही दिख रहा है, ठीक है, इसमें सोचने की बात भी नहीं है। और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, और अगर हम थर्टी सेवन की बात करते हैं, द ये आपका जो क्वेश्चन है ये है साइकोलॉजी से, तो साइकोलॉजी का मेरे को नॉलेज भी नहीं है, चलो हम साइकोलॉजी की बात भी नहीं करेंगे। और फॉर द स्टोरी ऑफ, ये तो फर्स्ट फर्स्ट जो है वही आपका आंसर है, ठीक है। तो ये स्टोरी जो है वो इसमें साफ जब आप मैकबेथ पढ़ोगे तो उसमें पहले में ही लिखा हुआ है। और ये जो अगर हम बात करते हैं tie as true as the light and upon my soul, ये आपका आंसर यही है, बिल्कुल करेक्ट है, ही सोल्ड his wife, ठीक, तो ये आपका आंसर भी करेक्ट है फोर्थ नंबर का। और what happens when lights go out during the game in birthday party, तो बर्थडे पार्टी में जब लाइट गई तो क्या हुआ, तो इसमें डेफिनेट है कि स्टैनले जो है वो <coughs> उसका रैप करने की कोशिश करता है, और यही इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है, लुलू का रैप करने की कोशिश करता है। और इसमें go and catch a falling star is a poem about, ये फेमिनिन इनकॉन्स्टेंसी, ठीक है, फर्स्ट ही आपका करेक्ट है, ठीक। तो अभी आप केवल आंसर लगा लो, ज़्यादा मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ताकि आपको पता चल जाए, आपको भी ये मालूम चल जाए कि आप क्या करके एग्जाम में आए हो और कितने नंबर आपके आ सकते हैं।
ठीक है, पूरे Answer key में कोई दो तीन क्वेश्चंस में ऊपर नीचे हो सकता है, या मतलब आ, कुछ कन्फ्यूजन मुझे भी है क्योंकि दो तीन क्वेश्चन कन्फ्यूजेबल है पेपर के अंदर। तो एक तो मैंने आपको बता ही दिया पहले अभी पैसेज के अंदर, तो इसलिए मैं केवल अभी आपको आंसर लगवा रहा हूँ। और क्वेश्चन नंबर 42, 42 जो है वो भी आपका साइकोलॉजी के टाइप का क्वेश्चन है ये, तो ये भी मैं नहीं ले रहा 42 भी। और 43 पे आ जाओ, आ जाओ तो 43 का तो फर्स्ट आंसर बिल्कुल करेक्ट है आपका, अगर आपने फर्स्ट लगाया तो। और ओनोमोटोपोया इसे तो म्यूजिकल इफेक्ट डालता है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है। ठीक है, म्यूजिकल इफेक्ट के लिए होता है, साउंड के लिए होता है। ठीक, तो ये तीनों जो आंसर है वो गलत है इसमें। और T S Eliot was a modernist poet था, T S Eliot modernist poet था, ये तो आपके जब आप रस्तों की किताब पढ़ोगे या तो उसमें भी <clears throat> क्लियर दिया हुआ है। ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे ये भी मैं नहीं ले रहा हूँ। और देखो अब देखो वापस जगन वेंडर ऑफ स्वीट का क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आ, वो है कि what hurt Jagan about Mali and Grace relationship in the vendor of sweet, तो उसको क्या परेशान चीज़ करती है, क्या चीज़ चोट पहुंचाती है। तो they are not married ये भी सही है, they have contaminated his ancestor home ये भी सही है, हिज सन्स एथिकल नेग्लिजेंस ये भी सही है। हालांकि इसका जो करेक्ट आंसर ये होना चाहिए, थोड़ा कन्फ्यूजन है, वो थर्ड होना चाहिए, लेकिन ये तीनों भी सही लग रहे हैं, तो ऑल ऑफ द अबाउ ये आपका ज़्यादा करेक्ट आंसर हो सकता है। क्लियर, तो ये आपका आंसर हो गया। और क्वेश्चन हम 47 क्वेश्चन हो गए। अब हम 48 क्वेश्चन पे अगर हम बढ़ते हैं तो ये तो पता ही है कि किस प्रकार से जो बिरहम वुड है वो आ गया था तो मैकबेथ में, तो ये फर्स्ट आंसर आपका जो मेलकम्स आर्मी हाइट्स ये बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर, ये आपको दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा तो मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ इसको। हाँ, इसके बाद में which one of the following, हाँ राइट, हाँ ये इसमें आपका थर्ड आंसर है। प्रेसिस के बारे में तो क्रिटिकल कमेंट्स हैं वो <coughs> नहीं होते, और क्योंकि प्रेसिस में हम अपने विचार भी नहीं लिखते हैं ना, क्योंकि क्रिटिकल कमेंट लिखते हैं। Which one of the following not a professor which, हाँ ये जो है इसमें आपका जो आंसर होगा ये होगा मैकबेथ, नो सॉरी इसमें जो साफ नहीं दिख रहा है ये होगा Macbeth shall be the king Macbeth, हाँ यही होगा आपका फोर्थ नंबर का आंसर। ठीक है, which one of the following is not an example of simile, ठीक है, तो द शिप ऑफ लाइफ, इसके अंदर एज है, इसके अंदर लाइक है और इसके भी लाइक है। ठीक है, तो ये तीनों आंसर करेक्ट है, सिमली के वो हैं एग्जाम्पल। तो द शिप ऑफ लाइफ आपका जो इसमें आंसर है वो एकदम करेक्ट होगा। क्लियर, अब देखो क्वेश्चन नंबर 52 की अगर हम बात करते हैं तो दत्ता इसमें तो बिल्कुल सीधा सा आंसर है गिविंग, कंपेजन, सेल्फ कंट्रोल, बिल्कुल करेक्ट <clears throat> साफ ही दिख रहा है, तो ये आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर। और इसके बाद में अगर हम इसकी बात करें तो ये कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है ये तो मुझे पता है, तो इसका तो आंसर मेरे हिसाब से ये होना चाहिए एल यू, ठीक है। और the wasteland does not refer to, अब वेस्टलैंड किसको रेफर नहीं करती है, तो सेक्सुअल परवर्जन इसको करती है, रिच कल्चर हेरिटेज हाँ इसको नहीं करती है, ठीक है। तो नॉट का ये पूछा है कि किसको रेफर नहीं करती है, इसका ध्यान रखना है। तो ये आपका सेकंड एक तो ये आंसर है, और स्पिरिचुअल डीके ये ठीक है, इसको रेफर कर, सोशल कल्चर माइलिसिस ये भी करती है, ठीक है। तो आपका सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट है। क्लियर। इसके बाद में which one is incorrect for precis writing, ठीक है। और जो गिवन थीम है उसको हमें एलाबोरेट नहीं करना पड़ता, एलाबोरेट वगैरह जो एक्सपेंशन जो एलाबोरेशन आती है उसमें करनी होती है, प्रिसाइज में तो प्रेसी राइटिंग में तो हमको प्रिसाइज करना पड़ता है, मतलब समराइज करना पड़ता है। क्लियर। तो वो आपका यहाँ पे पूछा है कि इनकरेक्ट, इनकरेक्ट पूछा है तो आपका ये आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर 4। अब हम बात करते हैं, हाँ ये जो लाइंस है here no water but only rocks, ठीक है, तो ये जो लाइन है आपकी ये है इसमें what the thunder sad में से, ठीक है, ये तो आप देख लेना, उसके अंदर भी पोएम में भी कोई दिक्कत नहीं है। और which one of the following sentence is false, अब देखो ये इसमें से कौन सा करेक्ट है, तो पहला जो आंसर है आपका Milton's poem on his blindness Petrarchan sonnet, ये आपका, ये आपका सही है। और Petrarchan sonnet is also known as the English sonnet, ये आपका गलत है, तो ये ही आपका फॉल्स है, झूठ है, क्योंकि <clears throat> इटालियन सोनेट होती है। और टू मैन पार्ट्स ऑक्टेव सेस्टेट ये भी सही है, और ये भी आ, बिल्कुल सही है। तो ये आपका सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है ये आपका आंसर होगा, ठीक है। Petrarchan sonnet is also known as the English sonnet. Clear. अब इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 58 और क्रियोल लैंग्वेज के बारे में है, तो ये तो बिल्कुल सही है, सिंपल ही थर्ड आंसर जो आपका बिल्कुल करेक्ट है, पढ़ लेना आप इसको, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है, बुक में दिया हुआ भी है। और इसके बाद में अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट 59 नंबर का जो क्वेश्चन है, और 59 नंबर का जो क्वेश्चन है एम्बेडिंग ऑफ लिंग्विस्टिक, ये तो डेफिनेट है 100% कोड स्विचिंग, ठीक है। जब आप कोड स्विचिंग पढ़ते हो तो उसमें उनके अंदर पहली लाइन ही यही आती है। और ये फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन जो है ये साफ नहीं दिख रहा, और हाँ फर्स्ट नंबर का है, ठीक है, ये लगा लेना। और which statement is incorrect with related cyber, ये आपका आंसर क्वेश्चन उसका हो गया, तो इसको मैं नहीं ले रहा हूँ।
और टेन थाउजेंड ये एग्ज़ाम में, ये पहले First Grd के एग्ज़ाम में पिछली बार भी आ, शायद पहले या उससे पहले पूछा गया है। तो हाइपरबली बहुत सिंपल है, ठीक है। दस हज़ार मैंने एक बार में देखे, तो ये अतिशयोक्तिपूर्ण वाक्य है। और when drop seat में ये कौन सी इसकी थीम नहीं है, तो फोर्थ नंबर का ही बिल्कुल करेक्ट है। जनरेशन गैप है, clash between Indian and western culture, ये भी सही है। फादर सन की जो रिलेशनशिप है ये भी इसके अंदर बताई गई है। दुकानदार के बीच में और फार्मर्स के बीच में कोई क्लैश नहीं होता है, ये इसकी थीम नहीं है, ठीक है। तो फोर्थ नंबर का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव की, तो आ, ये भी आपका उसका है, साइकोलॉजी का क्वेश्चन है और ये भी साइकोलॉजी का है। हाँ, अब देखो एक्ट फर्स्ट, ये तो third number in the living room, ठीक है, देखते ही आप लगा सकते हो, इतने इजी क्वेश्चन उन्होंने पूछे हैं। और ये भी फिर आपका उसका आ गया साइकोलॉजी का, तो इसको मैं नहीं ले रहा हूँ। अब देखो रवि और सीनियर सेकेंडरी, ये भी आपका साइकोलॉजी का है और ये ठीक है, तो ये with reference as you like it. अब देखो काफ़ी अब तक क्या होता था कि First Grd में जो भी टीचर ने पेपर बनाते थे वो क्या करते थे कि बिल्कुल जो सिलेबस का कोड ही पूछा जाता था। मतलब अगर कोई ड्रामा दिया हुआ है या कोई, या कोई पोएम दी हुई है तो उस पोएम के अंदर जो है और उस पोइट के बारे में बहुत कम, लेकिन अब की बात डिफरेंट चीज़ पूछी इन्होंने। तो <clears throat> as you like it में विच क्रिटिक है सेड, को किस क्रिटिक ने कहा था कि शेक्सपियर के जो प्ले होते हैं उसमें हीरोज़ नहीं होते, इसमें केवल हीरोइंस होती है, जॉन रस्किन ने कहा था, <clears throat> ठीक है, इसके नाम से आपको गूगल पे भी मिल जाएगा। तो अब की बार इन्होंने डिफरेंट क्वेश्चन पूछा है। और the title page of a report must include, तो इसमें इसमें साफ है ऑप्शंस क्या है, टाइटल एंड ऑप्शन जो है टाइटल एंड डेट है ये, हाँ, तो यही आपका फर्स्ट आंसर है, क्योंकि ये ये इनकी ज़रूरत नहीं होती है ना इनको करते हैं। इसके बाद में अगर हम 72 की बात करें, थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा 72, और 72 में अगर हम बात करें, अच्छा स्ट्रीम, ठीक है, तो ये और ब्रांड ब्रांड्स, ठीक है, ये फर्स्ट वाला आपका आंसर है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं और विच ऑफ गुड रिपोर्ट, तो यहाँ पे गुड रिपोर्ट में पर्सनल ओपिनियन नहीं आती है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, ठीक है, ये आपका आंसर है। और in as you like it Adam is, ये ओल्ड सर्वेंट था, ये भी आपको पता ही होगा। और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 75 की अगर हम बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर जो 75 है, code mixing is used when all the whole group speaks the same language, हाँ फोर्थ नंबर का जो ऑप्शन है आपका when all the members of the group two or more <coughs> the same language, ये आपका आंसर होगा। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं, फिर ये साइकोलॉजी का क्वेश्चन है और फिर आपका ये लिटरेचर का है जॉन डन, ठीक है। तो वो कित <clears throat> जो भी खोजने वाला है उसको कितने दिन के लिए बोलता है कि भाई कितने दिन तुम खोजो जो सच्ची और एक भली औरत है, तो वो है ten thousand days and night, ठीक है, इसके लिए बोलता है वो। तो ये तो पोएम में भी आपने पढ़ा हुआ है तो आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है सेवेंटी नाइन नंबर जो क्वेश्चन है, और सेवेंटी नाइन्थ जो नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें, और ये भी आपका प्रेसी का है तो डेफिनेट है, which one of following is not a good precis, give the main point the meaning and general exception, read like a हाँ यूज एक्सटेंसिव वोकैबुलरी डिग्रेशन, हाँ ये इसकी विशेषता नहीं है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर का, ठीक है। और इसके अंदर अगर हम बात करें तो आपका आ, शैली की एडोनिस है और मिल्टन की लिसिदास है और आर्नोल्ड की in memory of W Auden की, आ, ये तो थोड़ा सा आर्नोल्ड की ये है, हाँ सही है, तो ये आपका सेकंड नंबर का होगा और फिर ऑडन की बची है तो वो <coughs> थायरेसिस, ठीक है। तो in memory of W B ये ऑडन की होगी, ठीक है। तो आपका सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। इसके बाद में फिर आपका ये वापस साइकोलॉजी का आ गया और जो गौतम मेट इज डेथ, तो ये आपका आंसर फोर्थ नंबर का होगा, he was hurled from roof, ठीक है। और एन एपिक, एपिक की कौन सी जो विशेषता होती है, एपिक की जो है लॉन्ग नैरेटिव पोएम है, ये भी सही है आ, होती है। तो the character characters are of heroic type, ये भी होता है, द हाँ तो ठीक है, डायरेक्टली ऑब्जेक्ट नहीं होता, ये होता है। तो फोर्थ नंबर का आपका जो ऑप्शन है ये आपका करेक्ट होगा इसमें, क्लियर। इसके बाद में वेस्टलैंड की अगर हम बात करते हैं, the little game of chess borrowed from, ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट नंबर का ही जो ऑप्शन है ये एकदम करेक्ट है इसमें, ठीक है। बाकी फिर हम फिर हम एक्सप्लेनेशन में ले लेंगे इसको बाद में। और इन क्राई इसके अंदर थोड़ा सा ये है, थोड़ा कंफ्यूजेबल क्वेश्चन है, आ, लेकिन इसके मेरे अकॉर्डिंग इसका होना चाहिए, बाकी मैं नॉट श्योर, मैं श्योर नहीं हूँ इसमें, के लिए पहले बता देता हूँ। और the part of the Wasteland shadow of, ये तो है eternal centre, eternal centre offered by religion in Christianity, clear है। तो ये आपका 86 नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो गया। और अब अगर हम आगे बढ़ें 86 के बाद में, तो क्वेश्चन नंबर 87, तो क्वेश्चन नंबर 87 पे अगर हम बढ़ते हैं और Stanley change appearance toward the end of the birthday party, तो फर्स्ट नंबर का ही जो आपका आंसर है वो करेक्ट है। ठीक है, तो ये आप पढ़ लेना, ड्रामा में क्लियर है। और इसके बाद में जो लेटर वाला जो क्वेश्चन है तो डेफिनेट है कि फर्स्ट नंबर पे, सबसे फर्स्ट नंबर पे राइटर का एड्रेस आता है, क्लियर। और फिर इसके बाद में सैल्यूटेशन आता है, फिर इसके बाद में द बॉडी ऑफ लेटर आता है। तो आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही बैठ रहा है। और थर्ड से शुरू हुआ तो आपको वैसे ही मालूम चल गया होगा कि पहला जब आता है तो एक ही ऑप्शन दे रखा है इसमें, इसके अलावा कोई ऑप्शन दिया हुआ भी नहीं है। ठीक है, तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, क्लियर। इसके बाद में हाँ, तो कौन इसको इंस्टिट्यूट करता है एनुअल फीस, तो जैम वाइट है, ये आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और कौन सजेस्ट करता है इसको, जो ब्लाइंड मैन्स बफ वाला जो गेम है इसको सजेस्ट कौन करता है, सजेस्ट इसको लुलू करती है। ठीक है, जब आप पढ़ोगे स्टोरी तो उसमें क्लियर है काफ़ी, थोड़ा कन्फ्यूजन आपको ये होगा, मैग सजेस्ट करती है, मैग नहीं करती है, लुलू करती है। और मैग का ऑप्शन तो वैसे ही यहाँ पे गलत है, क्लियर। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं in which word of following the stress falls on the second syllable about है, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इसको आप पढ़ के समझ जाओगे, अबाउट। ठीक है, और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 92 की अगर हम बात करें तो 92 the murder of Banquo is not merely due to his knowledge of weird prophecy but Macbeth fears. अब देखो इस क्वेश्चन में क्या है कि दो आंसर थोड़े मुझे करेक्ट लग रहे हैं, तो मैंने अभी जल्दीबाजी में बनाई है Answer key, क्योंकि मैं सफ़र से काफ़ी लंबा सफ़र से आया हूँ और अभी लग भी रहा होगा कि आपको मैं थका हुआ सा, तो थोड़ा सा आप देख लेना इसमें, क्योंकि इसमें आंसर जो है द नोबेलिटी और ये डॉन्टलेस, ये दोनों आंसर ये मैं डाउटफुल है मुझे। ठीक है, तो ये डाउटफुल है इसलिए मैं इसको छोड़ता हूँ। दोनों आंसर में से करेक्ट है, ज़्यादा करेक्ट तो अगर देखा जाए तो सेकंड नंबर है, अगर हम ज़्यादा करेक्ट की बात करें तो, क्योंकि वो करेज में बैंकों के जो करेज है उससे वो डरता था, तो ये ठीक है आ, उसका हाँ ठीक है। और प्रेसी, प्रेसी का तो ये डेफिनेट है, इसका तो प्रिसाइज करना होता है, तो अभी अभी हमने बात ही करी, प्रेसी का मतलब होता है प्रिसाइज करना है, समराइज करना, क्लियर। और choose the right match of the context in the context of type of letters, तो यहाँ पे <clears throat> जो फर्स्ट वाला ही है यही आपका करेक्ट है, बाकी सब गलत है, क्योंकि बिजनेस योर अफेक्शनेटली होता ही नहीं है, ठीक है, ये तो वैसे ही नहीं होते। इसमें तो इन्होंने वैसे ही गलत कर दिया कि यहाँ पे ये अपोस्ट्रोफी, ये Y O you R S, ये तो पूरा ही गलत है। और ये यहाँ पे इसमें ऑफिशियल लेटर्स में, ये इंटीमेट लेटर में ये भी नहीं होता, ये फर्स्ट वाला ही बिल्कुल करेक्ट लग रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है आपका वो बिल्कुल करेक्ट है, ऑफिशियल लेटर्स, ठीक है, डैश योर्स फैथफुली, क्लियर। और the language used in personal letter is, और तो लैंग्वेज जो यहाँ पे पर्सनल लेटर में यूज़ होती है कैजुअल एंड कन्वर्सेशनल, ये भी करेक्ट है, ये भी होती है। फॉर्मल ये नहीं होती है। एक्यूरेट एंड प्रिसाइज, ये भी एक्यूरेट तो होती ही नहीं कि पर्सनल लेटर में तो कुछ भी हम लिख सकते हैं क्योंकि हम अपने रिलेटिव को या दोस्त को लिखते हैं, ठीक है। और इंटिमिडेटिंग एंड इनफॉर्मल, तो इनफॉर्मल तो होती है लेकिन इंटिमिडेटिंग का मतलब होता है भयभीत करने वाला, भयभीत, भयभीत करने वाली, तो इसकी वजह से फिर ये ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि इनफॉर्मल तो होती है लेकिन इंटिमिडेटिंग नहीं होती है, तो ये आंसर आपका गलत हो गया। ये आपका आंसर फर्स्ट वाला कैजुअल एंड कन्वर्सेशनल, ये बिल्कुल करेक्ट है, क्लियर। और इसके बाद में अगर हम बात करते हैं in Keats poem Ode on Creation which line conveys silent repose and ancient undisturbed undiminished glory, तो ये तो बिल्कुल करेक्ट है। इनमें से अगर हम बात करते हैं ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, एक मिनट, ये भी नहीं है, हर्ल मेरोडो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। ये फोर्थ ऑप्शन ये अनरेविश्ड ब्राइड, उसको बोलता है अनछुई दुल्हन, कि वो शादी भी होगी लेकिन उसको अभी छुआ नहीं है, ठीक है। तो इस ये जो ऊपर क्वेश्चन पूछा silent repose ancient undisturbed undiminished, उसके हिसाब से ये बिल्कुल फोर्थ आपको बिल्कुल करेक्ट है, कोई सोचने की बात ही नहीं है इसमें। और इमोशनल इंटेलिजेंस ये आपका फिर वापस साइकोलॉजी का आ गया, तो इसको मैं नहीं ले रहा, ठीक है। इसके बाद में हाउ डज स्टैनले, अब <clears throat> ये जो है स्टैनले टेक रिवेंज, ठीक है, कैसे लेता है, तो फर्स्ट वाला जो आपका आंसर है वही एकदम करेक्ट है, ठीक है, वो स्टोरी को फैब्रिकेट करके सुनाता है, ठीक है, और ये आपका बिल्कुल करेक्ट है फर्स्ट वाला। और in Shakespeare play Macbeth who said all the perfumes of Arabia will not sweeten, ये लेडी मैकबेथ बोल बोलती है एक्ट फाइव में, ठीक है, तो ये आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे एक्ट सेकंड भी दिया हुआ है लेकिन वो गलत है, एक्ट सेकंड में नहीं बोलती, एक्ट फाइव में जब उसको रियलाइज़ होता है, ठीक है, तब वो बोलती है, क्लियर। इसके बाद में the birthday party Stanley living with Godwin Macbeth suggest the final submission, यही आपका फर्स्ट वाला ही करेक्ट है। बाकी <coughs> नहीं है, बाकी सही है, फर्स्ट वाला ही करेक्ट है, ठीक है। In the wasteland who is Phlebas the, हाँ ये तो ड्रोन सेलर, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो आप समझ ही गए होंगे क्वेश्चन को देखते ही, ठीक है, ड्रोन सेलर होता है। और the man को fellow married life of Maya, तो ये the worlds of the both husband wife are sharply contrasted, ठीक है। तो हस्बैंड वाइफ क्या होते हैं इसमें, और वैसे भी हस्बैंड वाइफ ऐसे ही होते हैं, खैर छोड़ो, हाँ वो वो बात बाद में करेंगे, वो बड़ी कहानी है, लंबी कहानी है। हाँ क्वेश्चन नंबर 103, अब इसमें according to Bacon's essay of studies, तो इसमें रीडिंग कॉन्फ्रेंस ये फर्स्ट वाला ही आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। तो इसमें तो कोई सोचने की बात ही नहीं है, रीडिंग जो है वो मैक्स ए फुल मैन, कॉन्फ्रेंस जो है वो रेडी मैन, और जो राइटिंग वो एग्जैक्ट मैन, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट वाला ही आपका रीडिंग, कॉन्फ्रेंस और राइटिंग, ये आपका करेक्ट है। Which figure of speech used can flattery soothe the dull cold ear, तो यहाँ पे ईयर ऑफ डेथ है, यानी डेथ यानी मौत के कान, और वो यहाँ पे क्या है, डेथ को पर्सोनिफाई किया है, तो पर्सोनिफिकेशन। और who cares for Hankard during his last days, last पे तो उसकी जो है एबल वाई एबल विटल ही करता है। ये ये जो दिया हुआ है ना, ये आपका जो रस्तोगी जी की जो बी के रस्तोगी की बुक है, उसमें जो इवेंट दी हुई है कि इस इसकी इवेंट कौन सी है, तो थर्टी फोर इवेंट, यानी लास्ट की जो इवेंट है ना, उसमें एक क्लियर लिखा हुआ है कि एबल विट्टल जो है वो उसकी सेवा करता है, ठीक है, इसके हैंकार्ड की। ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये आपका क्लियर बुक में भी दिया हुआ है, आप देख सकते हो। <coughs> इसके बाद में what is meant by comedy of manners, तो ठीक है, तो ये थर्ड नंबर का देखते ही मालूम चल जाएगा, ठीक है, a play in which laughter of audience, ठीक है, ये आपका थर्ड नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। ड्यूरिंग प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन, ये आपका वापस अलग आ गया, ये मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मैं लिटरेचर और ग्रामर के ही और ड्रामा वगैरह पोएट्री इनके ही आंसर ले रहा हूँ। और in the paradoxical utterance two terms, हाँ तो पैराडॉक्सिकल कौन कौन सी, ओल्ड न्यूज़ ये भी पैराडॉक्सिकल है, सॉरी ये आपका आंसर नहीं है, ये पैराडॉक्सिकल है, ये बताया मैंने, ये पैराडॉक्सिकल है। और बर्न एंड फ्रिज ये भी पैराडॉक्सिकल है, लविंग एट ये भी कीप साइलेंस शांति बनाए रखो, ये आपका आंसर होना चाहिए क्योंकि ये पैराडॉक्स नहीं है। क्लियर, तो ये आपका फोर्थ नंबर का है, कीप साइलेंस, ये करेक्ट है। और pidgin language in general represent speech forms which do not have, क्या नहीं होता है, नेटिव स्पीकर नहीं होता है। क्लियर। और report is a précis of writing that describes emotions, emotions इसमें फीलिंग्स ये भी वो ये भी नहीं होता है। In life story of great people ये भी नहीं होता है। इन डेप्थ इंफॉर्मेशन, ये आपका थर्ड नंबर का जो ऑप्शन है ये इसमें करेक्ट है। क्लियर? तो ये आपको समझ में आ रहे होंगे जो मैं आंसर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। कोई दो तीन क्वेश्चन में कुछ थोड़ा बहुत चेंज मिल सकता है, डिफरेंट मिल सकते हैं आंसर में, बाकी करेक्ट है, इतनी मैं गारंटी आपको दे सकता हूँ। और वैसे भी मैंने पहले सो लास्ट ईयर जो मैंने सबसे पहले Answer key जारी की थी पूरे राजस्थान में, उस, उस समय तो मैंने जल्दी कर दी थी, छः छः साढ़े छः बजे कर दी थी शाम को, यानी पेपर होने के एक डेढ़ घंटे बाद ही। अब की बार मैं थोड़ा लेट हो गया क्योंकि मैं आउट ऑफ Jaipur था और <coughs> थोड़ा सा कोई, फिर भी मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि यूट्यूब पे पूरी Answer key साइकोलॉजी को छोड़ के मैं ही जारी कर रहा हूँ। अब देखना कल हो सकता है मॉर्निंग में कुछ और लोग करें, लेकिन आपको बहुत आश्चर्य होगा कि Jaipur के जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं, जो भी कोचिंग संस्थान हैं, उन्होंने अभी तक Answer key जारी नहीं की, जबकि वो रेगुलर टीचर हैं और रेगुलर बैच ले रहे थे। मैंने तो फिर भी अब की बार में बैच नहीं ले पाया तबीयत ख़राब होने की वजह से, यहाँ तक कि मेरा जो कोर्स था वो भी अधूरा रह गया, ठीक है, इनकम्प्लीट रह गया। लेकिन जो रेगुलर टीचर हैं वो उन्होंने अभी तक Answer key जारी नहीं की। और जो ऑनलाइन क्लासेज चला रहे हैं, काफ़ी जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, जो <clears throat> ठीक है वेल नोन इंस्टीट्यूट्स हैं, उनके टीचर्स ने भी अभी तक First Grd की Answer key जारी नहीं की इंग्लिश की। या आप देख लेना कि कौन सी Answer key कब अपलोड हुई है। मैंने आके सर्च किया था तो मुझे तो कोई ऐसी Answer key जारी दिखी नहीं। मैंने बताया शुरू में कि एक दो कोई यूट्यूबर हैं, उन्होंने मोबाइल से वैसे ही कोई ऐप के ज़रिए मतलब निशान लगा के दस पंद्रह बीस क्वेश्चन के साथ जारी कर रखी है। चलो खैर हम बाद में बात करेंगे इस बारे में और और इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कंक्रीट टेक्स्ट एंड, ये तो इस, इसका आंसर जगन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और what is the oath taken by Henchard in repetition, तो वो इक्कीस साल तक वो दारू नहीं पिएगा, ये कोई दिक्कत ही नहीं है, इसको आप देख के लगा सकते हो, ठीक है। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं वापस द बर्थडे पार्टी वाला आ गया, तो कौन सा उसका ट्रेट है मैक का, तो आ, कौन सा ट्रेट है ये, she has Stanley, ये मुझे सही लग रहा है, तो ये आपका आंसर होना चाहिए। And as you like it, Rosalind and Celia, तो गैनीमेड और एलिना, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, किस प्रकार के बेस में वो रहते हैं डिस्गाइज में, तो गैनीमेड और एलिना, तो रोजलिन तो रहता है गैनीमेड में और एलिना सी, वो सीलिया रहती है, ठीक है। और what what was the attitude of the speaker's father, ये तो बहुत सिंपल है, सेप्टिक एंड रैशनलिस्ट, ठीक है, तर्कवादी होता है और विवेकशील होता है। <clears throat> नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन की जो पोएम है आपकी। और which one of the following is incorrect and odd is, ठीक है, ऑड में क्या इनकरेक्ट है, अ लॉन्ग लिरिक पोएम होती है, ये भी सही है, और सोलम सीरियस इन टोन ये भी होती है, an address to a person और एन ऑब्जेक्ट ये भी सही है, आप पोएम ये तो सोनेट का आ गया, तो ये सही है आपका, क्योंकि सोनेट होती है फोर्टीन लाइन्स की, यहाँ पे ओड की बात है तो ओड की कोई लंबाई फिक्स नहीं होती है। क्लियर, तो ये आपका आंसर हो गया। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं the winning school boy in the seven ages of man, ठीक है, तो वो धीरे धीरे चलते हैं तो क्रिप्स लाइक ए स्नैल, ठीक है, सिंपल आंसर है। और <coughs> इसके बाद में letters to relatives are called, personal letters होते हैं, ये तो सभी को पता है। रिलेटिव्स को business letter, official letter, political letters नहीं लिखे जाते, पर्सनल लेटर्स लिखे जाते हैं, ठीक है। The principal aim of Gothic writing is to instil, तो गॉथिक का मतलब वही डराने वाली होती है, तो टेरर फर्स्ट वाला आंसर होगा आपका। डायस्टोपियन इमेजरी नहीं, ये तीनों आंसर नहीं है, चिलिंग टेरर यही आपका आंसर होगा। क्लियर। इसके बाद में why did Malik cut the coupon from the magazine of the college library, अब इसका जो आंसर है वो होना चाहिए he was offered magazine, he had no line to go, हाँ ही वांटेड टू टीच, ये आपका आंसर इसमें होना चाहिए क्योंकि वो उसको लाइब्रेरी को सबक सिखाना चाहता था, ठीक है, ये होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, बाकी नॉट श्योर, लेकिन श्योर नॉट श्योर मैंने लिख दिया है, लेकिन फिर भी आंसर आपका ये होना चाहिए, ठीक है, थर्ड नंबर का। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पिछले वाले पूरे हो गए क्या? हाँ पूरे हो गए। 120 क्वेश्चन के <clears throat> जिनमें हमने साइकोलॉजी की छोड़ दी है। और the ideal way to apply of job vacancy to submit resume, तो इसका तो मुझे पता है, तो ये फोर्थ नंबर का आपका आंसर सही बैठ रहा है इसमें, specifically written for the particular job, ठीक है। और what do the bad characters at Peter Peter's finger decide to expose, ठीक है, स्किमिटी राइट, तो इसका आपका आंसर होगा ये the past love affair of Henchard and Lucetta, क्योंकि उनको बिठा के घुमाने की जो बात है इसमें गधे बिठा के, तो वो इसके लिए फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। और which one word is not mention in the burial of, तो इसमें देखो, इसमें ये है क्या क्या इसमें है, ड्रीम बस क्या लिखा हुआ है, ये साफ नहीं है। हम्म, इसका जो आंसर होना चाहिए वो ये भी था, ये भी था, जर्मनी नहीं था, ठीक है। तो वो जो आप जब आप पोएम पढ़ोगे तो मालूम चले जर्मनी इसमें नहीं था, किंग विलियम स्टीव हाफ गॉटन ये सब थे, ठीक है। और इसके बाद में ये आपका वापस साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, वो मैं नहीं ले रहा। और स्ट्रेस वर्क की अगर हम बात करें तो इसमें ये वाला आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट है।
अब हम आगे बढ़ते हैं और बेकन, बेकन असर्ट्स, ठीक है, आपको दिख रहा होगा, मुझे इसमें साफ नहीं दिख रहा है यहाँ पे क्या है, अब मैं बोल भी रहा हूँ इसीलिए ऑप्शन के कि भाई कौन सा इसका आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा। हाँ, किड्स, आप देखो which one of the following poem of Keats is a ballad, ये, ये भी उन्होंने डिफरेंट पूछा है आपकी बार, पोएम में से नहीं पूछा है, तो इसका आंसर ये वाला होगा, ला बैलेड डैम से। अब देखो ये नाम से लग रहा होगा आपको, लेकिन ये पूरी जो पोएम है वो इंग्लिश में है और एटीन, अट्ठारह सौ उन्नीस के लगभग ये <coughs> ये लिखी गई थी, ठीक है, तो ये आपका आंसर इसमें करेक्ट है। The moral of the poem on his blindness, तो इसमें क्या है, to submit to God's will, ये तो बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें तो स्टूडेंट को, ठीक है, ये फोर्थ नंबर का ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये तो सबका करेक्ट, करेक्ट ही होगा। और इसके बाद में क्या है, बर्न्स है टेड, ओ माय लव, ये तो सिमली है, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं, लाइक, ठीक, ये आपका आंसर सही है। और इन लैम्प्स ऐसे the prayer which one of the following phrases is not use for chimney sweepers, तो इसमें से चिमनी स्वीपर्स के लिए क्या यूज़ नहीं किया गया, डार्क लेबर्स, ठीक है, ये आपका आंसर होना चाहिए। इसके बाद में करेक्ट है ये आंसर। और the van with a wheelbarrow in the birthday, अब इसमें जो <coughs> आंसर है, हालांकि ये सब सही लग रहे हैं, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो फिर आपका आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ द अबव। वैसे करेक्ट ये भी ज़्यादा करेक्ट लग रहा है, लेकिन फिर भी ये, ये, ये वाले भी इसमें थे, तो all of the above. Clear. चलो अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 132 पे, और 132 आपका कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन है, तो ये मैं नहीं ले रहा। और the precis should be written in third person, ये तो कोई दिक्कत नहीं, थर्ड पर्सन में होनी चाहिए, फर्स्ट पर्सन में नहीं होनी चाहिए, सेकंड पर्सन में नहीं होनी चाहिए। प्रेसी राइटिंग का एक वीडियो मेरा पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, आप देख सकते हो उसको। और द अप्रोच विच एम्फेसाइजेज, यह भी इसका है, यह भी मैं नहीं ले रहा, और यह भी इसका है, यह भी मैं नहीं ले रहा, और हाँ इसमें न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स आएगा, ठीक है, जिसमें बात होती है पॉलिटिक्स की, कॉमर्स की, इंडस्ट्री की, स्पोर्ट्स की, साइंस की, तो वो क्या होती है, न्यूज़पेपर की रिपोर्ट ही होती है, इसमें सारी बातें आती है, ठीक है। तो वो बहुत सिंपल आंसर है। पर्सनल रिपोर्ट, लेबोरेटरी रिपोर्ट ये कुछ नहीं होती, जियोलॉजिकल रिपोर्ट कुछ नहीं होती, न्यूज़पेपर के अंदर ये सारे टॉपिक कवर होते हैं, ठीक है, ह्यूमन इंटरेस्ट के। इसके बाद में code switching is a process of shifting from one linguistic code to Another depending on the social context, ये आपका फोर्थ नंबर का आंसर होगा। और what does word stress means, हाँ तो सम पर्टिकुलर डिफिकल्ट, यही होगा सेकंड नंबर का आपका जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर। और क्योंकि रिलेटिव डिग्री ऑफ प्रोमिनेंस ये सही है। और इसके बाद में अगर हम बात करते हैं O Lord thou plucked me out, O Lord, ये फायर सरमन में से ये आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, द फायर सरमन, ठीक है, पार्ट थर्ड। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं आयरनी, अब आयरनी जो है वो the attitude of the speaker is opposite to that which literary, यही फर्स्ट ही आपका आंसर करेक्ट है, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है, ये आपका फर्स्ट वाला ही करेक्ट रहेगा 140 का। और इसके बाद में 141, the novel Cry the Peacock has been recognised as trend setter of, अब इसमें साइकोएनालिटिकल रिलीज में यही आपका आंसर होना चाहिए, करेक्ट है फर्स्ट वाला, ठीक है। और news reporter should avoid which one of this fact, ये टू मेंशन डेट, ये तो होता ही है, ये भी होता है, <coughs> ये भी सही है। आ, वैसे थर्ड और फोर्थ, फोर्थ वाला ज़्यादा करेक्ट है, फोर्थ सही है इसका, to use his imaginative faculty, इसको उसको अवॉइड करना चाहिए, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। A sonnet contains iambic pentameter, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है, तो ये आपका आंसर वन। <clears throat> नेक्स्ट लास्ट चल रहा हमारा, तो the phonetic translation word absolute, तो एब्सोल्यूट का <clears throat> जो है वो आपका सेकंड नंबर का ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। The novel crime is about psychological, इसमें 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 साइकोलॉजिकल सक्सेसफुली बैलेंस्ड माया, ये आपका आंसर करेक्ट है, फोर्थ नंबर का जो ऑप्शन है, क्लियर। और जो पास्टल कॉमेडीज़ है, कॉमेडीज़ है वो क्या होती है, character by the press in which the second number का जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है इसमें, ठीक है, यही पास्टल कॉमेडी होती है, शेपर्ड ने और शेपर्ड शेपर्डेस वगैरह इसमें होते हैं, क्लियर। तो ये आपका 146 का आंसर है, ऑप्शन सेकंड। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं, हाँ, Lulu remark the stainless bit of wash out his, अब इसमें जो है इसमें ये क्वेश्चन डाउटफुल है मेरे लिए, ठीक है, क्योंकि इसका अगर आप पूछोगे कि फिर भी क्या इसका आंसर हो सकता है, हाँ, दो आंसर मुझे इससे करेक्ट लग रहे हैं, ठीक है, इसलिए कन्फ्यूजन है, इसलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। और the final scene of the life of Christ और द वेस्टलैंड, इसमें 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 इस पार्ट फाइव ये आपका करेक्ट है। इसमें एज पर रिसेंट रिसर्चर ये तो आपका वो आ गया, तो ये आपका <clears throat> दोनों क्वेश्चन में नहीं ले रहा। तो इस प्रकार से जो ये Answer key मैंने एक घंटे में बना दी, कुछ हो सकता है एक दो क्वेश्चन में कुछ कन्फ्यूजन हो सकता है, मुझे भी हो सकता है, और कुछ जो मुझे लगा मैंने क्लियर बता ही दिया यहाँ पे कि यहाँ पे आंसर इसका कन्फ्यूजेबल है। बाकी की जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है, वो आप कहीं से मिला सकते हो। और कल हो सकता है कुछ और लोग जारी करेंगे, हो सकता है मेरी Answer key देख के जारी करें, ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हो कि क्या बताया जा रहा है। और बाकी जो ऑथेंटिक जो Answer key है वो मैं rpsc की भी, rpsc की जारी होती है उसको भी मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि उनकी आर उनकी Answer key पे भी कोर्ट में <clears throat> प्रश्न उठाया जाता है, रिट लगाई जाती है, ठीक है। बाकी जो मैंने बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। दो तीन क्वेश्चन का मैंने बता ही दिया कि कन्फ्यूजेबल है, तो वहाँ मैंने लिख ही दिया डाउटफुल है, क्लियर। तो इस प्रकार से ये आपका आ, मिला लेना, और मुझे कमेंट आप मैसेज, अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है। व्हाट्सअप का नंबर बताता हूँ आपको, eight two double three nine double five nine seven three, इस नंबर पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और <coughs> कोई भी क्वेश्चन है, सवा चार बज गए इस समय सुबह के, तो यह आप देख सकते हो, मिला लेना क्वेश्चन, कोई दिक्कत हो तो फिर मुझे आप मैसेज कर देना, ठीक है, आराम से। और कोई भी पर्सनल मैसेज करना हो व्हाट्सएप पे आप कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, और अब तो सुबह हो गई तो गुड मॉर्निंग बोलूँगा मैं। Okay bye.